Good morning all of you. Today our topic लिंग इन हिन्दी सब्जेक्ट। लिंग किसे कहते हैं बेटा? देखिए, संज्ञा शब्द के जिस रूप से पुरुष अथवा स्त्री जाति का बोध होता है उसे लिंग कहते हैं। यानी जो संज्ञा शब्द होते हैं ना, उससे किसी पुरुष अथवा स्त्री का बोध हो वहाँ उसे लिंग कहते हैं। जैसे देखिए, लड़का प्रश्न बोल रहा है, मोर नाच रहा है। नीचे उदाहरण देखिए, माताजी खाना बना रही है, लड़की उत्तर लिख रही है। तो इसमें हम देखेंगे कि लड़का और मोर हमें किस जाति का बोध करा रहे हैं, हमें पुरुष जाति का बोध करा रहे हैं। अगर पूछा जाए कि इस वाक्य में कौन सा लिंग है तो इसमें हो जाएगा पुल्लिंग। इसमें अगर पूछा जाए तो इसमें भी क्या हो जाएगा, पुल्लिंग। जैसे माताजी खाना बना रही है, अगर इन वाक्यों में पूछे तो लिंग कौन सा हो जाएगा, स्त्रीलिंग। देखिए ये तो संज्ञा हो गए, लेकिन कहीं-कहीं सर्वनाम होते हैं जिन वाक्यों में, तो उन वाक्यों में हम कैसे पता लगाएँगे कि जैसे यहाँ भी अब देखिए मैंने एक वाक्य लिखा है, उदाहरण लिखा है कि वह जाता है, वह जाती है, दोनों में सर्वनाम सेम है, वह वह। तो इनका पता हमें कैसे लगेगा, कैसे बोध होगा इसका, जब हम पूरा वाक्य पढ़ेंगे, यानी क्रिया के आधार पर भी हम इसका पता लगा सकते हैं कि इसमें लिंग कौन सा। जैसे वह जाता है, जाता है किसके लिए आ रहा है, पुल्लिंग के लिए आ रहा है। वह जाती है, ये किसके लिए आ रहा है, स्त्रीलिंग के लिए। अब जैसे लिंग के कितने भेद होते हैं, तो लिंग के बेटा दो भेद होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। अब पुल्लिंग किसे कहते हैं कि जो शब्द पुरुष जाति का बोध कराते हैं उन शब्दों को पुल्लिंग कहते हैं। जिन शब्दों से पुरुष जाति का बोध होता हो, यानी मेल का बोध होता हो, उन्हें हम पुल्लिंग कहते हैं। जैसे देखिए, शिक्षक, बेटा, कवि, राजा, बैल, मोर आदि, ये सारे शब्द कैसे हैं, पुल्लिंग शब्द हैं। इसी तरह देखिए स्त्रीलिंग। स्त्रीलिंग किसे कहते हैं कि जो शब्द स्त्री जाति का बोध कराते हैं उन शब्दों को स्त्रीलिंग कहते हैं। अब जैसे हमने ऊपर पढ़ा था शिक्षक, तो इसका पुल स्त्रीलिंग में क्या हो जाएगा, शिक्षिका। बेटा का स्त्रीलिंग में बेटी, कवि का स्त्रीलिंग कवित्री, राजा का रानी, बैल का गाय, मोर का मोरनी। सारे यानी जो पुल्लिंग के उदाहरण है उन्हीं को स्त्रीलिंग में परिवर्तित किया गया है। अब इनकी पहचान कैसे करेंगे? कुछ शब्द ऐसे होते हैं बेटा जो हमेशा या तो पुल्लिंग में ही प्रयोग होते हैं या स्त्रीलिंग में। तो हमारी भाषा के सभी शब्द या तो पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग। कुछ शब्दों का लिंग सदा एक ही रहता है, यानी उनमें, यानी जो पुल्लिंग में है उन्हें हम स्त्रीलिंग में नहीं कर सकते, जो स्त्रीलिंग में है उन्हें हम पुल्लिंग में, यानी हर रूप में कुछ शब्द ऐसे हैं जो हमेशा एक समान रहते हैं।
जैसे देखिए नित्य पुल्लिंग में यानी कुछ शब्द, सारे नहीं दिए हैं, कुछ उदाहरण दिए गए हैं कि जैसे जो हमेशा पुल्लिंग में ही रहते हैं कि जैसे कछुआ, भालू, मच्छर, बिच्छू, तोता इत्यादि। यानी ये शब्द हमेशा किसमें होते हैं? पुल्लिंग में ही होते हैं। जैसे नित्य स्त्रीलिंग जो हमेशा स्त्रीलिंग में ही रहते हैं, जैसे मक्खी, गिलहरी, मकड़ी, कोयल, मैना, जूं, छिपकली, मछली आदि। अब जैसे ये कहें कि क्या हम इनका स्त्रीलिंग में प्रयोग नहीं कर सकते पुल्लिंग शब्दों का, या जो स्त्रीलिंग में है उनका पुल्लिंग में प्रयोग नहीं कर सकते, तो ध्यान दीजिए बेटा, जैसे ये जो नित्य पुल्लिंग शब्द होते हैं ना, इन्हें स्त्रीलिंग बनाने के लिए हमें इसमें क्या जोड़ना पड़ेगा, जैसे मादा कछुआ, मादा भालू, मादा मच्छर, मादा बिच्छू, मादा तोता इत्यादि। इसी तरह जो हमेशा स्त्रीलिंग में होते हैं उनको पुल्लिंग में परिवर्तित करने के लिए, जैसे मक्खी है तो नर मक्खी, नर गिलहरी, नर मकड़ी, नर कोयल, नर मैना, नर जू, नर छिपकली, नर मछली आदि। इनके रूप परिवर्तन ऐसे होंगे, यानी जो पुल्लिंग में होंगे, जो नित्य पुल्लिंग में होते हैं, उनको स्त्रीलिंग में परिवर्तित करने के लिए उनके साथ मादा लगा देंगे, और जो स्त्रीलिंग है उनको पुल्लिंग में परिवर्तित करने के लिए उनके साथ नर लगा देंगे, नर और मादा। यद्यपि हिंदी के शब्दों में लिंग के विषय में सर्व सामान्य नियम नहीं बनाए जा सकते, क्योंकि जो हिंदी का शब्द भंडार है ना वो बहुत ही बड़ा है। फिर भी हम यहाँ कुछ नियम जानेंगे जिनकी सहायता से हम पुल्लिंग या स्त्रीलिंग शब्दों की पहचान कर सकते हैं। यानी कुछ एक नियमों के बारे में हम पढ़ेंगे जिससे हमें ये पता लगाया जा सकता है कि हाँ ये शब्द हमेशा पुल्लिंग में होते हैं, ये शब्द हमेशा स्त्रीलिंग में होते हैं। लेकिन देखिए कुछ नियमों के बावजूद भी नियम के विरुद्ध भी होते हैं जिनको हम अपवाद कहते हैं। तो हम पढ़ेंगे कि जैसे प्राणीवाचक क्या होते हैं, जैसे बेटा कबूतर होता है, प्राणी होता है, मनुष्य होता है, शेर होता है, ये प्राणीवाचक होते हैं। अप्राणीवाचक क्या होते हैं? अप्राणीवाचक का हम यहाँ अध्ययन करेंगे। तो कुछ शब्द सदैव पुल्लिंग में रहते हैं तो हम उनके नाम पढ़ेंगे, इनके साथ जो अपवाद दिए गए हैं उनके बारे में भी जानेंगे। ये यहाँ पे जो बताए जा रहे हैं ये क्या है? अप्राणीवाचक। तो देशों के नाम जैसे Bharat, Japan, Iraq, Nepal, America, इन जितने भी देशों के नाम हैं। लेकिन जहाँ ये मैंने यहाँ रेड पेन से लिखा है ये इनके अपवाद हैं। लेकिन जो श्रीलंका है ना, इसको हम किसमें लिखते हैं? श्रीलंका अपवाद है, ये स्त्रीलिंग का शब्द है, ये यहाँ पे अपवाद है। उसी तरह देखिए फलों के नाम जैसे सेब, केला, संतरा, अनार, अमरूद, ये सारे किसमें आते हैं? पुल्लिंग शब्दों में आते हैं। धातु या पदार्थों के नाम, तो जैसे लोहा, सोना, घी, तेल, ये किसमें आते हैं? पुल्लिंग में। लेकिन धातु के अंदर जो चांदी शब्द है वो इसका अपवाद है, ये स्त्रीलिंग में होगा। और पदार्थों में जैसे लस्सी या चाय है, पेय पदार्थ है, इनको हम स्त्रीलिंग में लिखेंगे, ये इनके अपवाद हैं।
सागरों के नाम जैसे प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अंध महासागर, ये सारे किसमें आते हैं? पुल्लिंग में। वृक्षों के नाम जैसे नीम, बरगद, आम, पीपल, लेकिन यहाँ अपवाद के रूप में है इमली और खेजड़ी। ये जो वृक्ष हैं इनका नाम किसमें आता है? स्त्रीलिंग शब्दों में। इसी तरह देखिए दिन व भारतीय महीनों के नाम, जैसे सोमवार, मंगलवार, बुधवार, ये दिनों के नाम किसमें आते हैं? पुल्लिंग में। उसी तरह भारतीय महीनों के नाम, भारतीय महीनों के नाम कहाँ से स्टार्ट होते हैं? बैसाख। जैसे बैसाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, ये महीने किसमें आते हैं? पुल्लिंग शब्दों में आते हैं। पर्वतों एवं ग्रहों के नाम, जैसे हिमालय, विंध्याचल, ये पर्वत हैं, मंगल, बृहस्पति, ये जो ग्रह हैं, लेकिन ग्रह में जो पृथ्वी है ये इसका अपवाद है, ये किसमें आएगी? स्त्रीलिंग शब्दों में आएगी। रत्नों के नाम जैसे सोना, पुखराज, पन्ना आदि, ये सारे किसमें है? पुल्लिंग, लेकिन इसमें अपवाद क्या है? मणि और लाल। उसी तरह देखिए अनाजों के नाम जैसे जौ, मक्का, चावल, चना, बाजरा, लेकिन अपवाद इसमें क्या है? ज्वार। हमारे शरीर के कुछ अंगों के नाम स्त्रीलिंग में आते हैं, कुछ पुल्लिंग में। अब जैसे माथा, पैर, दांत, पेट, हाथ आदि, ये किसमें आते हैं? ये पुल्लिंग में आते हैं। उसी तरह देखिए प्रत्यय, जिन शब्दों के अंत में आ, आ, पा, पन, तव, जय आदि प्रत्यय युक्त शब्द होते हैं ना, उन्हें क्या माना जाता है? पुल्लिंग। जैसे जलज, छाता, चुनाव, बुढ़ापा, बचपन, सरोज, छुटपन, बचाव, डंडा, लोटा आदि। ये सारे शब्द किसमें आएँगे? ये सारे प्रत्यय युक्त शब्द हैं और ये पुल्लिंग में आएँगे। अब कुछ शब्द ऐसे भी होते हैं जो सदैव स्त्रीलिंग में रहते हैं। यहाँ हम उनका अध्ययन करेंगे कुछ एक शब्दों का। सभी का अध्ययन करना या उनको लिख पाना नामुमकिन है। यहाँ हम कुछ एक महत्वपूर्ण शब्दों को ले रहे हैं। जैसे कुछ अंगों के नाम, जैसे शरीर के अंग होते हैं, जैसे मूछ, दाढ़ी, जांघ, पलक, पीठ, आंख, गर्दन आदि। आदि या इत्यादि का मतलब होता है कि यही काफ़ी नहीं है, इनके आगे भी कुछ और शब्द होते हैं। अब संस्कृत के इकारांत शब्द, इकारांत मीन्स क्या होता है बेटा? जिस शब्द की ध्वनि जहाँ पे ख़त्म होती है, अर्थात अंत में जो शब्द के अंत में जो ध्वनि होती है ना, उसी को जैसे इकारांत, अकारांत, ये शब्द रूप कहते हैं। जैसे रुचि, अग्नि, जाति, भक्ति, शक्ति, इन सारे, ये सारे शब्द कैसे हैं? इकारांत में है। तो ये सारे शब्द किसमें आएँगे? स्त्रीलिंग में आएँगे। कुछ खाद्य पदार्थों के नाम, कुछ खाद्य पदार्थों के नाम जैसे पूड़ी, दाल, रोटी, सब्जी, कचौड़ी, खीर आदि, ये किसमें आते हैं? स्त्रीलिंग शब्दों में। जैसे नदियों के नाम गोदावरी, झेलम, नर्मदा, यमुना, गंगा, कावेरी, ये सारी नदियाँ किसमें आती है? सदैव स्त्रीलिंग में आती है। संस्कृत के उकारांत शब्द, उकारांत शब्द में देखिए, जिनके अंत में उ की ध्वनि होती है, जिन शब्दों के अंत में, जैसे धेनु, वायु, धातु, रेणु, आयु आदि। देखिए भाषाओं के नाम, भाषाओं के नाम भी किसमें आते हैं? स्त्रीलिंग में आते हैं। जैसे देखिए चीनी, फारसी, गुजराती, अरबी, हिंदी, अंग्रेजी आदि। जैसे छोटे बर्तन होते हैं हमारे घरों में, उनके जैसे थाली, कड़ाही, कलछी, कटोरी, प्याली, ये शब्द भी किसमें आते हैं? स्त्रीलिंग शब्दों में आते हैं। तिथियों के नाम, वहाँ हमने दिनों के नाम पढ़े थे पुल्लिंग में, यहाँ तिथियों के नाम। तिथियों के नाम किस प्रकार से? हिंदी महीनों के अनुसार, जैसे प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, अमावस्या, पूर्णिमा, ये किसमें आती हैं? हमेशा स्त्रीलिंग शब्दों में आती हैं। लिपि और बोलियों के नाम, लिपि किसे कहते हैं बेटा? किसी भाषा के लिखने के ढंग को लिपि कहते हैं। और बोली किसे कहते हैं? यानी किसी एक क्षेत्र विशेष में बोले जाने वाली भाषा को बोली कहते हैं। तो लिपि जैसे हो गई ये देवनागरी, रोमन, अरबी, ये क्या है? लिपियां हैं। तो इनका नाम किस में आएगा? स्त्रीलिंग में। और बोलियां जैसे ब्रज, भोजपुरी, अवधी, राजस्थानी, ये सारी क्या हैं? बोलियां हैं। तो इन्हें हम किसमें लिखेंगे? भाषाओं और बोलियों को स्त्रीलिंग शब्दों में। नक्षत्रों के नाम, जैसे रोहिणी, अश्विनी, भरणी आदि, ये किसमें काम आती है हमें? जैसे हम आचार्य करते हैं, संस्कृत भाषा पढ़ते हैं, यानी कोई पंडिताई करता है ना, तो उसमें नक्षत्र होते हैं, उन नक्षत्रों के हिसाब से जो बच्चा पैदा होता है उसका नामकरण किया जाता है कि किस नक्षत्र में कौन सा बच्चा पैदा हुआ है। तो ये नक्षत्रों के नाम है। नक्षत्रों के नाम भी किसमें आते हैं? स्त्रीलिंग में आते हैं। अब जैसे हमने ऊपर पढ़ा था कि आ, आ, पा, पन, तव, जय आदि जो प्रत्ययुक्त शब्द होते हैं उसमें क्या होता है? पुल्लिंग शब्द होता है। लेकिन यहाँ हम पढ़ेंगे, यहाँ भी आ है, आ भी आएगा इसमें। जैसे छाता था, छाता शब्द में पुल्लिंग है, लेकिन यहाँ हम पढ़ेंगे आ का जैसे छात्रा, तो इसमें क्या हो जाएगा? स्त्रीलिंग शब्द हो जाएगा। तो जैसे आ, आई, आइन, आनी, आवट, ईया, ई, तै, ताती आदि प्रत्ययुक्त शब्द में क्या होता है? प्रत्ययुक्त शब्द के अंदर स्त्रीलिंग शब्द होता है। जैसे देखिए छात्रा, मिठाई, नौकरानी, मिलावट, गुड़िया, गरीबी, ताकत, मानवता, नीति आदि, ये सारे शब्द कैसे हैं? स्त्रीलिंग शब्द हैं ये। अब जैसे हम लिंग परिवर्तन के नियम जानते हैं, कुछ नियम होते हैं। यानी लिंग परिवर्तन कैसे होता है बेटा? कुछ शब्द तो बिल्कुल ही विपरीत हो जाते हैं और यानी जो प्रत्यय जुड़ते हैं ना शब्दों में, तब उनका लिंग परिवर्तन होता है। तो जैसे आ प्रत्यय से, जैसे अध्यक्ष का अध्यक्षा, सुत सुता, आचार्य आचार्य, छात्र छात्रा, ये आ प्रत्यय के योग से बने हैं। आनी के योग से जैसे नौकर नौकरानी, सेठ सेठानी, जेठ जेठानी, देवर देवरानी आदि। आइन प्रत्यय से बने जैसे पंडित पंडिताइन, चौधरी चौधराइन, हलवाई हलवाइन, इसमें आइन प्रत्यय, यानी ये जो शब्द हैं इसमें आइन प्रत्यय लगा हुआ है। इसी तरह देखिए ई प्रत्यय से जैसे लड़का लड़की, घोड़ा घोड़ी, इनमें क्या है? ई प्रत्यय लगा हुआ है। आगे देखिए ईया प्रत्यय, जैसे चूहा, चूहिया, लोटा, लुटिया, साड़ी, साड़ियाँ, ये बेटा बहुवचन का उदाहरण आ गया है, ये यहाँ पे नहीं आएगा, ये बहुवचन का उदाहरण है, इसको कट कर देना। ये वचन का उदाहरण है, यह प्रत्यय से होगा चूहा, चूहिया, लोटा, लुटिया। इन प्रत्यय में देखिए ग्वाला, ग्वालिन, माली, मालिन, धोबी, धोबिन, ये किसका हो गया? इन प्रत्यय से। अब देखिए नी प्रत्यय के योग से ग्वाला, ग्वालिन, माली, मालिन, धोबी, धोबी। अब नी प्रत्यय से देखिए भील, भीलनी, सिंह, सिंगनी, जाट, जाटनी, ये नी प्रत्यय के योग से बने हैं। जैसे ईका प्रत्यय के योग से जैसे बालक, बालिका, गायक, गायिका, लेखक, लेखिका। मति या पति से देखिए जैसे भगवान, भगवती, श्रीमान, श्रीमती, आयुष्मान, आयुष्मती। इसी तरह देखिए इन्हीं प्रत्यय से जैसे हाथी, हथिनी, फलदायी, फलदायिनी, स्वामी, स्वामिनी, यशस्वी, यशस्विनी। ये क्या है? ये इनके लिंग परिवर्तन हैं। यहाँ तो हमने प्रत्यय से पढ़ा, लेकिन कुछ पुल्लिंग शब्द होते हैं जिनकी स्त्रीलिंग शब्द बिल्कुल ही भिन्न होते हैं, जैसे कवि, कवित्री, पति, पत्नी, विद्वान, विदुषी, वर, वधू, पिता, माता, सम्राट, सम्राज्ञी, बादशाह, बेगम, वीर, वीरांगना, विधुर, विधवा, राजा, रानी, बैल, गाय, ससुर, सास। ये क्या होते हैं? हमेशा भिन्न शब्द होते हैं। अब देखिए अभ्यास कार्य में देखिए, सदैव पुल्लिंग रहने वाले कोई पांच शब्द लिखिए। मैंने अभी बताया है आपको, उदाहरण भी दिए हैं कि जो हमेशा पुल्लिंग में ही रहते हैं वो हमें पांच शब्द लिखने हैं। सदैव स्त्रीलिंग रहने वाले कोई पांच शब्द लिखिए। ऐसे पांच शब्द लिखने हैं जो हमेशा स्त्रीलिंग में ही रहते हैं। निम्नलिखित शब्दों के लिंग बदलकर लिखिए। तो लिंग बदल कर लिखना है हमें। देखिए जैसे शब्द दिए हैं बादशाह, बेटा, आत्मजा, दादाजी, बिच्छू, गिलहरी, कछुआ, गाय, कवि, ग्वाला। ये हमारा लिंग टॉपिक बेटा कंप्लीट हो गया।